Hi everyone, आप सभी का हमारे YouTube चानल में स्वागत ही. Redmi ने भारत में अपने Redmi Note 10 सीरीज के स्मार्टफोन प्रतिसपर्धी मूल्य निर्धारन और अच्छे विनिर्देशों के साथ लॉंच किये थे. Redmi Note 10 अपनी सीरीज के स्मार्टफोन में सबसे किफायती डिवाइस है. डिवाइस को Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max के साथ लॉंच किया गया था. हाला कि, रिलीज होने के कुछ ही महीनों बाद, डिवाइस की कीमत में तीसरी वृध्धी पहले ही हो चुकी थी. शाउमी ने Redmi Note 10 की शुरुआती कीमत, देश में 11,999, यह कीमत 4GB RAM और 64GB Internal Storage वाले वेरियंट की थी. 6GB RAM और 128GB वेरियंट वाले High-Tier वेरियंट की कीमत, 13,999, इस बार 4GB RAM और 64GB Storage वाले बेस वेरियंट की कीमत 12,999, नई कीमते पहले से ही Mi.com पर लिस्टिड हैं. जल्द ही यह Amazon India की वेबसाइट और ओफलाइन स्टोर्स पर भी दिखाई देगा. संक्षेप में, शाउमी इंडिया ने Redmi Note 10 के दोनों Storage Configuration की कीमत में रुप्य की वृद्धी की है. रेड्मी Note 10 को 6.43 इंच फुल HD AMO LED डिस्प्ले के साथ 120Hz रिफ्रेश रेट के साथ लॉंच किया गया था. मोर्चे पर, हैंसे टेक पंच होल केमरा कटाउट डिजाइन प्रदान करता है जो एक सेलफी केमरा सेंसर को समायोजित करता है. हुट के तेहत, रेड्मी Note 10 स्ने पड्रेगन 678 चिपसे द्वारा संचालित है, जिसे 6GB तक RAM और 128GB स्टोरेज के साथ चोड़ा गया है. सॉफ्ट्वेयर के मोर्चे पर, स्मार्टफोन MIUI 12 के साथ Android 11 पर चलता है और जल्द ही MIUI 12.5 अप्डेट प्राप्ट करने की उम्मीद है. स्मार्टफोन 4 8MP Sony IMX582 Primary Sensor, 8MP Ultra Wide Angle Sensor, 2MP Micro Camera और 2MP Depth Sensor के साथ Quad Camera सेटप को स्पोर्ट करता है. फ्रंट में सेल्फी और वीडियो चैट के लिए इसमें 13MP का Sensor है. Redmi Note 10 में 5000 mh की बैटरी 33W Fast Charging Sport के साथ है और इसमें Side Mounted Fingerprint Sensor है.